पॉलर जुड़ गए हैं बात कर लेते हैं जी नमस्कार स्वागत है आपका जी नाम बताइए जी जी सवाल कीजिए जी मित्तल भाई जी मेरे सवाल इंधी आतिम जी के मुझे तो तीन परिशानिया हैं और आपके इन उसके जए साधे नोट किये हैं मेरे परिशानिये के मिए ड्यालसिस में परोओं उसके मुझे कोई प्रावलम नहीं है ड्यालसिस को मैं कोई दिकत में मानता मेरा पेट बिल्कु ठीक नहीं रहता और मेरे उत्मों में बहुत दर्बेटा डाइलेसिस कितने दिन में करानी पड़ती है आपको मुझे हफसे में दो रफ़ा डाइलेसिस कराना पूरता है उसकी में कोई प्राब्लम भी नहीं मानता ठीक है एज बता दीजे हमारा कोई नस्खा लिया नहीं है उट तक आपने ठीक है जिन लोगों को ब्लड पेशर हो या खुजली होती है वो लोग काला नमक न डाले अच्छा दीक हे डाइलेसिस हफते में दो बार होना अच्छा नहीं है आप तो हिम्मत वाले आदमी है और हफते दो हफते में अगर एक बार हो तो कोई बहुत बड़ा खत्रा नहीं है तो इसके लिए देखिए आप एक चीज ले देजिए और वो है जैतून का सिरका जैतून का सिरका आपके पेट को भी अच्छा रखेगा और आपकी जो क्रिटिनाइन बढ़ जाती है यानि किड्नीज की गंदगी जो बढ़ जाती है जिसकी ज़्यादा बढ़ जाने की वज़े से डायलेसिस होता है ये उसमें बहुत कमी करती है और हाट पेशेंट है तो ये दिल की भी और ब्लेट पेशर की भी बड़ी ख़वर लेती है चर्बी को निकाल कर बाहर कर देती है और ब्लेट पेशर से निजात मिलती है और अगर किसी को हार्ट ब्लॉकिज हो जाए तो उसको भी खोलने में मदद करती है तो ये तो हुए आपकी दो-तीन मर्जों की बात यानि डालेसिज, पेट की प्रॉब्लम, दिल की प्रॉब्लम और डाइपटीज जोडों के दर्द के लिए आपको एक गौंद आता है, गौंद सिया, वो ले लीजे, 100-200 ग्राम खरीद लें लेकिन असली लीजे, उसमें आधा ग्राम सुबा आधा ग्राम शाम खाना शुरू करें, आपके जोडों का दर्द, ये 100-200 ग्राम खत्म होने तक ठीक होना मुम्किन है जी, इसे के साथ नेक्स्ट कॉलर है, जैन सहाब, राजिस्थान से हमारे साथ स्वागत है आपका नमस्कार साथ, जी आधा जैन साथ, फर्माईए क्या सवाल है, इमें दिन ये साथ, चिम साथ, मैं आपका नहीं में देख चाहूँ, मेरे को ऐसा है साथ कि यूरिन की थोड़ी प्रॉब्लम है, साथ प्रॉस्टेट पहले हो चुगा था पहले तो, पंत्वा अभी भी साथ हो सकता है, तो रात के टाइम, मेरे को जब बातरूम लगता है, वो कभी-कभी तो इतना मरब बहुत मुश्कित से लगपाता है, दिन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छा, कितनी उमर है और क्या-क्या बीमारी है अभी आपको? अभी तो उट तो कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, अभी तो सर्क ली है, मेरे को से बातरूम की ज़्यादा प्रॉब्लम है, और तो तोड़ा सा गर्द है ठीक, अच्छा, रुखिये, ज़्यादा उमर में ज़्यादा तर लोगों को ये परिशानी हो जाती है, और आपने उमर तो नहीं बताए, लेकिन आपकी आवाज से अंदाज लगा रहा है, कि आप सिक्स्टी के करीब के इनसान हैं, तो जिसको भी ये परिशानी हो जाए, तो वो घबराए नहीं, इसका बड़ा असान इलाज भी है, और वो ये है, कि पूछ सकते हैं, रसवंती, लाजवंती, सो सो ग्राम लें, और सो ग्राम गौन मोरिंगा, सो ग्राम गौन मोरिंगा, इन सब को पाउडर बना लें, और तकरीबन दो, एक चम्मच उसमें दवा आती तीन चार गिराम यह तकरीब दो गिराम यह देड़ गिराम रोजाना रात को और सुबह को खाने के बाद खा लिया करें आपकी यह बीमारी जाना मुम्किन है चलिए इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर है निधी गाज़ेबाद से हमारे साथ स्वागत है निधी आपका अच्छा बहुत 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 शुक्रिया आपने बताया और क्या सवाल है आपका जी मुझी PCOD की प्रोब्लम है और उसके क्या है कि हेर पूल बहुत ज़्यादा हो गया और फीर पे भी बाल आ गया है उसके लिए आप कोई घरे लोग चाह रहा हो या पर कोई मेडिसन बताईए अपनी चीक्छे देखिए हार्मोन्स टेस्स कराएं अगर वो हार्मोन्स अगर डिस्टर्ब हो तो पिर उन्हें कंट्रोल किया जाएगा और एक नारियल पानी और आदा ग्राम गौन मौरिंगा ये एक बार दिन में पी लिया करिए गौन मौरिंगा आदा ग्राम रोदाना उसके साथ पी लिया करिए आपकी ये दोडो परिशानिया ठीक होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है हमारे साथ पवन महाराश्च्र से स्वागते पवन आपका अलो नमस्कार मैं जी नमस्कार जी ये जो मेरी मम्मी है उनके पेट में बहुत दर्द होता है तो मैं आपकी न मेरी मम्मी से बात करोना चाहता हूँ जी जी आलो जी जी बताईए क्या सेवा है बताईए मेडम देखो मेरा पेट में तकली दे बताईए बताईए बतादीए पूरी बात मेरे पेट में तकली पुट दीए दिए फील जाता है मेरा खाना खाले अच्छा कोई जाज कराई आपने फेट की जाज करा जाज करा है कहा है कराही ती आपने वह इपने जाज करा लिए मेरा शक भी दूर हो गया और देखिए बड़ा आसान इलाज है आपका और एक सिर्का आता है सिर्का आप समझते होंगे विनेगर को कहते हैं बेटा साथ में बेटा हुआ है समझ जाएगा अब ये ऐलो वीरा का सिर्का आता है ऐलो वीरा विनेगर ये आप जब भी खाना खाएं आपकी सब्जी या सालन हो उसमें दो तीन चम्मच छोटे चाय के चम्मच मिला के खाईए सुबह शाम एक टाइम भी ले सकते हैं बहुत प्रॉबलम हो तो दो टाइम लीजे तो उसी दिन से आपको फाइदा शुरू हो जाएगा मुझे उमीद है और अगर सब्जी सालन में डाल के नहीं ले सकते हैं तो पानी में डाल के लिए लेकिन नेट मत पीना काफी तेज होता है अलो वीरा का सिर्का आप इस्तेमाल करें मुझे उमीद है कि आपको फाइदा उमकिन है चलिए आपको फायदा जरूर होगा लेकिन उसके लिए आपको ये देशी नुसके अपनाने होंगे तो बस आप लोगों को एक छोटा सा प्रियास करना है फोन उठाना है नबर्स पर कॉल करना है जो आप लोगों के सामने आपकी टीवी स्क्रीन्स पर लगतार दिखाये जा आए बात कर लेते हैं अगले कॉलर से हमारे साथ अखलेश हैं बारबंकी से स्वागत है अखलेश आपका जी बताईए कि या सब मुझे दो सार हो गया है जी जी बुलिए दर्द हो जाद रहता है धड़कन बढ़ी रहती है और ब्लट पेसर भी कंट्रोल नहीं रहता है कितनी उमर बताईए आपने चोबिस साल अरे बहुत कम उमर है कोई चोट वोट तो नहीं है रहता है एक लोग बता है कि वहां पहुआ करके बात कीजिए और अगर आप गौर से सुन रहे हैं और आपके पास कौपी और पैन है तो लिख लीजे कौपी पैन है आपके पास अब देखिए आप लोग अगर पैन लेके बात नहीं करेंगे तो कैसे समझ बाएगा नसका अच्छा आप याद कर लीजे देखिए लीबू तो आप जानते लीबू अदरक लेसन इन तीन चीजों का एक एक लीडर जूस निका लिए फिर याद कर लीजे लीबू अदरक ल लीडर जूस निकालिए और आपको खरीदना है बाहर से एक लीडर जैतून का सिर्का अपने फोन में लिख लीजे जैतून का सिर्का एक लीडर लीजे और इस सबको मिक्स कर दीजे और पिर तीन चम्मच शुबा नाश्टे के बाद पानी के साथ लें और तीन चम्मच रा खतम होना मुमकिन है चलिए नेक्स्ट कॉलर है मोहन गुजराच से हमारे साथ सबागत है मोहन आपका आपका मोहन बाइब आचा मोहन दा जी बताई यह सवाल कीजिए इस वाल हमको यह आख बहुत होता है ने तरी में बढ़ता की बोटी है क्या होता है आपको एक बार दुबारा बताईए आप मुझ चलती हूं ने चलने में तकलीप सांस चड़ता है ने चलते समय अच्छा एज बता दीजे अपने आयू बताईए अच्छा अच्छा देखिए इस उमर में यह रोक हो सकता है कोई बड़ी बीमारी नहीं है और बहुत आसानी से इलाज भी हो सकता है अगर आप तीन चार महीने लगातार इलाज करें जैतून का सिरका देखिए आपके पास कोई बैठा हो तो वो समझ लेगा या आप लिख लीजे जैतून का सिरका रोज आदा रात के समय तीन चमच पानी में मिलाकर एक गिलास पानी मिलाकर रोज पिया करिए और ती-चार महीने पिएगे तो आपकी ये परिशानी ठीक होना मुम्किन है इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर है सुन्दर दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है सुन्दर आपका जी बोलिए मैडम जी कैस बनती मेरे अच्छा एज बताईए और कब से बनती है जी हो गई ताइम हो गया और इससे आप खबरदार हो जाएए अगर सॉनोग्राफी नहीं कराई है आपने तो एक बार सॉनोग्राफी करा लीजे जो पूरे पेट के अंदर का बताएगे किस वज़े से बनती है अगर पत्री है तो पत्री का इलाज करना पड़ेगा अगर पत्री नहीं है तो एक बहुत आसान नस्खा आप लिख लीजे दिखिए धनिया सौफ अजवाइन जीरा और गौन मौरिंगा गौन मौरिंगा असली लेना बाकी तो चीजों की आपको पहचान है गाउन मौरिंगा असली लीजे इन सब को 100-100 ग्राम लेके पाउडर बनाईए और एक चम्मा सुबा एक चम्मा शाम खाने से पहले खाने के बाद जैसा भी आपको आसानी हो सुबा शाम खाईए ये 400-500 ग्राम जो मैटेरिल मैंने बताया है इसके खत्म होने से पहले आपको फाइदा होना मुमकिन है जी, नेक्स्ट कॉलर है हनी संबल से हमारे साथ स्वागत है हनी आपका जी, नमस्कार मैं मुझे बहुत रिक्सक और परिशान हो रही बहुत ज़्यादा क्या परिशान है आपको मेरे आप पहलो में दाने में गया है हम कुटे-शुटे दाने गया है वह बहुत सब्सक्राइब मेरे ठीक है अलो ठीक है ठीक है एज बता दे न 21 21 अच्छा दिखिए अलसी लीजे 100-200 ग्राम ले लीजे हलका सा भून लीजे उसे फिर उसका पाउडर बना लीजे और ये एक चमच अलसी और आदा चुटकी ये चुटकी है आदा चुटकी आपको खाने का सोड़ा इसे मिलाकर रोजाना एक बार या जादा से जादा दो बार लेना है पानी के साथ अगर ये आप चंद रोज या चंद हफते लेते हैं कुछ हफते या कुछ रोज लेते हैं तो आपकी परिशानी ठीक होना मुमकिन है